Banega Swasth India के पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। हमारा फोकस है एक स्वास्थ्य, एक ग्रह, एक भविष्य। हमारा लक्ष्य है सभी के लिए स्वास्थ्य और ये भी कि कोई पीछे न रह जाए, क्योंकि स्वस्थ भारत ही बनेगा संपन्न भारत। मैं हूँ अंबिका सिंह कामा। जैसे कि हम मई के महीने को माताओं के लिए स्वयं की देखभाल के विषय के साथ चिन्हित करते हैं, हमने स्पेशल गेस्ट डॉक्टर मल्लिका साराभाई के साथ बातचीत की। वह एक डांसर, पद्म भूषण पुरस्कार विजेता, कोरियोग्राफर, एक्ट्रेस, राइटर और सबसे महत्वपूर्ण रूप से एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं। साराभाई को सामाजिक परिवर्तन के लिए डांस और इनके विभिन्न कला रूपों का उपयोग करने में विशेषज्ञता प्राप्त है।
मल्लिका जी हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा पहला सवाल मल्लिका जी है, आर्ट एक कॉमन लैंग्वेज है जो हम सबको कनेक्ट कर सकता है और आपने सब पे सबसे एक्सपेरिमेंट किया, चाहे वो डांस हो, थिएटर हो, म्यूजिक हो। आपके हिसाब से what is the best thing about art as a medium ताकि वो लोगों को जोड़ दे, कनेक्ट कर दे?
हम आज जब बॉलीवुड को देखते हैं तब हमारी रोमांस भी बॉलीवुड की हो गई है। हमारा, हम किसी को वो कैसे करते हैं वो भी हम शाहरुख खान जैसे वो करते हैं या हम दीपिका पादुकोण जैसे वो करते हैं। हम गाने गाते हैं किसी को आ, प्यार दिखाने के लिए, वो भी बॉलीवुड के हैं। आज शायद बॉलीवुड है, लेकिन हम हज़ारों साल से यही कर रहे हैं। जब हम भजन गाते हैं और हम आध्यात्मिक फील करते हैं, या हम शादी में गाने गाते हैं, चिढ़ाने के गाने, मुस्कान के गाने, रोने के गाने, विदाई के गाने, वो सब कला है। हमने कला को एक एंटरटेनमेंट बना के रखा है, लेकिन हमारा सबसे पहला एक इंसान के नाते जो, जो एक रिफ्लेक्शन है वो कला है। चाहे वो गाना हो, चाहे वो तालियाँ से कुछ करना हो, चाहे वो खड़े होके नाचना हो, जब हम खुश होते हैं या हम बहुत दुख होते हैं तब रोना, ये सब कला है। हमने कला को एक हमारी ज़िंदगी से अलग करके रखा है। हमें उसको वापस लौटाना है और एक्सेप्ट करना है कि कला ऐसी एक भाषा है जो दिल से दिल जुड़ा सके, जो विचार से विचार जुड़ा सके। और हमने जो दीवारें करके रखी है हमारे आसपास, हम ऐसे हैं, वो ऐसे हैं, हम उनसे नहीं जानते, वो हमसे अलग है वगैरह, वो सब तोड़ देती है।
और आपने जो कहा दिल से दिल के साथ साथ जो आपने कहा जो जोड़ देते हैं, आई थिंक वो बहुत बहुत जरूरी है। अगर हम बात करें, आपने बहुत सदियों से आप काम कर रहे हैं विमेन एम्पावरमेंट में और, और हर एंगल, मतलब चाहे वो जेंडर फीमेल इन्फेंटिसाइड हो, जेंडर इक्वालिटी हो, सेक्सुअल वायलेंस हो, और जो हमारे देश में जो अगर हम माइथोलॉजी की बात करें, वो भी आप काफी यूज करते हैं अपने स्ट्रॉन्ग मैसेजिंग के लिए। किस तरह हम आर्ट को यूज कर सकते हैं एक सोशल चेंज लाने के हमारी सोसाइटी में?
हिंदुस्तान में मिथोलॉजी हमारी ज़िंदगी में ज़िंदा है।
हम्म,
हम मिथोलॉजी को पहले की एक कहानी नहीं मानते।
हम्म,
आज हमने जो मिथोलॉजी को बना दिया है किसी को मारने की चीज़, उसकी मैं बात नहीं कर रही हूँ।
हम्म,
लेकिन अगर आप हिंदू मिथोलॉजी को देखें तो औरत की पोजीशन क्या थी?
हम्म,
हम कभी राम को राम सीता कर कर नहीं पुकारते, हम सीता राम कहते हैं, सिया राम कहते हैं, राधा कृष्ण कहते हैं, लक्ष्मीकांत कहते हैं, उमापति कहते हैं।
हम्म,
तो अगर शिवा उमा से जाना जाता था तो उमा की पोजीशन आज जितनी बुरी करके हमने रखी है उतनी तो नहीं होगी।
हम्म, हम्म।
अर्धनारीश्वरा का कॉन्सेप्ट कहाँ से आता है? आज साइंटिफिकली हमें मालूम है कि हर इंसान में एक्स और वाई दोनों क्रोमोसोम्स हैं। वही है अर्धनारीश्वरा कि हम में मैस्कुलिन जीन्स भी है, फेमिनिन जीन्स भी है। अगर वो हम आर्ट द्वारा फिर से एक विचारधारा तरफ ले जाना चाहे, एक क्वेश्चनिंग करे। हिंदू धर्म एक क्वेश्चनिंग का धर्म था, उपनिषद पूरे क्वेश्चन से बने हैं, लेकिन आज हम क्वेश्चनिंग करने नहीं देते। तो हम आर्ट द्वारा इसको वापस कैसे ला सकते हैं, क्वेश्चंस कैसे खड़े कर सकते हैं, कैसे ये जो गिवन पोजीशंस है, जो एक प्रेजुडिशियल पोजीशंस, एक वायलेंट पोजीशन बन गई है, वो कैसे क्वेश्चन कर सकते हैं। That's how you can use art.
और आर्ट और यूज करने की अगर बात हम करें कि ऑफ कोर्स आर्ट यूज किया जा सकता है एक स्ट्रॉन्ग मैसेजिंग के लिए, लेकिन महिलाएँ की अगर हम बात करें, विमेन ट्रेडिशनली किस तरह उन्हें क्लासिकल इंडियन डांस के फॉर्म्स में हमेशा, जैसे भरतनाट्यम हो या किसी भी डांस फॉर्म में, उन्हें कैसे डिपिक्ट किया जाता था, और जो ट्रेडिशनल जो हमारे दूसरे आर्ट फॉर्म्स भी हैं, क्योंकि हमारा जो हेरिटेज है बहुत बहुत रिच है।
हमने काफ़ी चीज़ों में औरतों को अबला बना दी है। जो भी चीज़ फेमिनिन थी, औरत से जुड़ी जाती थी, उसको हमने वीकनेस बना दिया। क्लासिकल डांस में नायिका हमेशा नायिका औरत होती थी और वो जिसे ढूंढ रही थी उस आत्मा और परमात्मा की खोज, वो हमेशा मैस्कुलिन हुआ करता था। इसका मतलब ये नहीं था कि औरत हमेशा वीक थी और पुरुषार्थ स्ट्रांग था।
हम्म।
ऐसा माना जाता था कि हम अगर आत्मा बन के परमात्मा को ढूंढे तो आत्मा को अहम से दूर रहना पड़ता है और प्यार में पुरुष अहम से दूर कभी नहीं होता, औरत होती है, ऐसा माना जाता था। इसलिए इस शोध में हमेशा नायिका फेमिनिन होती थी, लेकिन फेमिनिन का मतलब वीकनेस नहीं होता था और न है।
हम्म। हम्म।
फेमिनिन को हमने एक रेस में लगा दिया है जहां कॉन्टेक्स्ट मैस्कुलिन हो गया है। पुरुष माने मसल्स, मसल्स माने स्ट्रेंथ, औरत माने एम्पैथी, इमोशन, इमोशन माने रोना, रोना माने वीकनेस। लेकिन अगर आप मेडिकल साइंस को देखो तो कहते हैं कि पुरुषों को हार्ट अटैक्स क्यों आते हैं इतने जल्दी, बहुत ज़्यादा, क्योंकि वो अपने इमोशन बाहर नहीं ला सकते, क्योंकि उनसे पहले से कर, क्या कहा गया है, मर्द बनो, मर्द बनना इक्वल्स इमोशन नहीं दिखाओ।
हम्म।
हमें ये डेफिनेशन चेंज करने की ज़रूरत है हमारे खुद के हेल्थ के लिए।
ये स्टीरियोटाइप्स जो बन गए हैं।
पुरुष, पुरुषों को भी ये स्टीरियोटाइप से दूर होना पड़ेगा, क्योंकि उनकी हेल्थ और उनके मेंटल डेवलपमेंट पे इसका बहुत ही बुरा नतीजा आ रहा है। और जब तक हमने ये क्वेश्चन नहीं किया, औरतों और पुरुषों ने, तब तक हेल्थ और वेल बीइंग तक हम पहुंच नहीं पाएंगे।
आई थिंक एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आप सामने लाए हैं। अगर मैं हम आर्ट की बात करें मल्लिका जी, मोस्टली पीपल, ज्यादातर हम आर्ट को सोचते हैं डांस या किसी फॉर्म आर्ट को सोचते हैं एंटरटेनमेंट, मजा, हॉबी। किस तरह हम आर्ट को यूज कर सकते हैं, जैसे हम स्टेम फील्ड में यूज करते हैं कि कोई चेंज लाए?
आर्ट एक भाषा है, एंटरटेनमेंट नहीं। आप किसी भी कला को देख लो, आप हमारे सबसे पुराने भीमबेटका में देखो, जहाँ अर्ली ह्यूमन बीइंग्स का एक प्रूफ है पेंटिंग्स द्वारा, तो वो प्रूफ पेंटिंग्स द्वारा है। तो कला हमारी सबसे पहली भाषा है। बच्चे भी सबसे पहले हंसते हैं, गाते हैं, गर्गल करते हैं, जहाँ से म्यूजिक पैदा होता है। सबसे पहले बच्चे को आपने रोका नहीं तो म्यूजिक सुनते वो हिलता है, वो डांस करता है। उसको हम कहते हैं नहीं नहीं छी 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 ऐसे नहीं करते, इसलिए हम रोकते हैं। तो कला हमारा प्राइमरी रिस्पॉन्स है ज़िंदगी में। तो इसको अगर हम करेक्ट तरीके से यूज़ कर सके तो हम बहुत कम्युनिकेशन की दीवारें तोड़ सकते हैं।
आई थिंक यूज करना सही तरीके से एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। अगर हम दर्पणा की बात करें, किस तरह आप किस किस डायरेक्शन से या किस तरह आप जेंडर सेंसिटाइजेशन पर काम कर रहे हैं, क्योंकि आप बहुत समय से काम करें, अगर आप हमें बता सके दर्पणा किस पर फोकस कर रहा है और खासकर जेंडर सेंसिटाइजेशन पर कैसे?
हमारे समाज में दो तीन चार ऐसे बहुत बड़े मुद्दे हैं जिसके कारण एक ग्रुप दूसरे ग्रुप पर बहुत अत्याचार करता है। इनमें से धर्म एक है, जातिवाद एक है और जेंडर एक है। जेंडर ऐसा है कि ब्राह्मण पुरुष भी ब्राह्मण औरतों के साथ गंदा वर्तन करती है, मारती है, वायलेंस करती है, और आदिवासी पुरुष भी आदिवासी स्त्री के साथ करता है, दलित पुरुष भी दलित स्त्री के साथ करता है।
हम्म।
तो जेंडर एक बहुत अनइक्वल और अनहेल्थी एक हमारा स्किज्म है सोसाइटी में। और जेंडर में हमें लगता है कि औरतों पे वायलेंस होता है, लेकिन वायलेंस करने वाले भी इतना ही खुद को डिस्ट्रॉय करते हैं अलग तरीके से जिस जितना वो दूसरे जेंडर के करते हैं।
हम्म।
इसलिए हम गाना, नाटक, भवाई, वीडियो, फिल्म सबको लेकर अलग-अलग तरीके से जेंडर पे कैसे काम करते हैं वो दिखाते हैं। मैं आपको एक शॉर्ट दिखाऊंगी, अंग्रेजी में है लेकिन इसमें काफ़ी हिंदी भी है, कि हम बच्चों के साथ जेंडर की बात कैसे करते हैं।
हम्म। जी, वो हम जरूर देखना चाहेंगे। We, we will add that in the video, क्योंकि जरूरी है हम लोगों को दिखाएं कि कैसे अलग-अलग तरीकों से आप उन्हें किस तरह सीख और मैसेजिंग दे सकें। अ, मल्लिका जी, आपने जेंडर हम बायस की हम बात कर रहे थे, मेंस्ट्रुएशन एक ऐसी चीज है हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में, लेकिन अभी भी अनकंफर्टेबल कॉन्वर्सेशन है, घरों में नहीं होती, और हमारे देश में भी कई पॉकेट्स में कहीं पे साइन ऑफ फर्टिलिटी के तौर पर इसे मनाया जाता है और कई जगह औरतों को अलग किया जाता है, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
जहां पर मनाया भी जाता है वहां पर भी एक पितृपक्ष का विचार है कि अब ये शादी के लायक हो गई, अब ये माँ बनने के लायक हो गई, अब वो घर से निकाल देने के लायक हो गई। एक जैसे प्राइज बुल या प्राइज काउ को हम दिखाते हैं वैसे ये एक बन जाता है। मेंस्ट्रुएशन नहीं होता तो मानव जाति समाप्त हो जाती, ये पहले समझने की ज़रूरत है। अगर मेंस्ट्रुएशन गंदा है तो पूरी मानव जाति गंदी है, क्योंकि मेंस्ट्रुएशन नहीं होता, विमेन्स फीमेल ऑर्गन नहीं होते तो बच्चा पैदा ही नहीं होता। इसलिए बहुत डरे हुए पेट्रियार्कल पुरुषों ने इसको कंट्रोल नहीं कर सकते। वो ये एक फीमेल ऑर्गेनिक फिजियोग्नमिकल फंक्शन है जो पुरुष कभी कंट्रोल नहीं कर सकता, इसलिए उसको कंट्रोल करने के लिए उसको गंदा बना दिया, उसको नीच बना दिया। ये भी हमें समझना है कि मेंस्ट्रुअल ब्लड में जितने स्टेम सेल्स हैं और स्टेम सेल्स से कैंसर वगैरह बहुत बहुत सीरियस रोग का जो उपाय हो सकता है वो मेंस्ट्रुअल ब्लड से होता है। जिस ब्लड में ऐसी चीज़ है जो कैंसर जैसी चीज़ को भी अलीविएट कर सकती है, वो गंदा कैसे होता है, कैसे हो सकता है। बहुत से ऐसे देश हैं जो गवर्नमेंट स्कीम से मेंस्ट्रुअल ब्लड को कलेक्ट करती है और अस्पतालों में जाके उस मेंस्ट्रुअल ब्लड से स्टेम सेल निकालती है ताकि वो स्टेम सेल से लोगों का, करोड़ों लोगों का इलाज हो सके। हमें ये सब जानने की, मानने की, समझने की ज़रूरत है कि अगर हमें फैमिली में कोई कहे कि हम गंदे हैं तो उनसे कह दीजिएगा कि मेंस्ट्रुएशन के बगैर आप ज़िंदा नहीं होते।
एंड आई थिंक माइंड की बात है, कहीं ना कहीं यहाँ सोचने की बात है। अभी भी हम टबूज में फंसे, लेकिन आगे जाए, जैसे आपने शेयर किया, अवेयरनेस होनी चाहिए, एजुकेशन होनी चाहिए कि ऐसी चीजें हो रही हैं। हम वहीं कहीं बैठे हैं कि अचार मत छूना, मंदिर मत जाना, तो वो आई थिंक माइंडसेट एक चीज है। मल्लिका जी, आपका एक ऑडियंस के साथ हमेशा एक बहुत अच्छा कनेक्ट रहा है, आपने सोशल इश्यूज पर काम किया है, आप अपनी कोरियोग्राफीज को सोशल इश्यूज पर किस तरह देखते हैं कि उसका क्या इम्पैक्ट आपके ऑडियंस पर होता है?
देखिए, आज भी इतने साल के करियर के बाद आप मुझसे बात कर रही है, इसलिए मैं अपने आप को बहुत फॉर्चुनेट मानती हूँ कि मैं अभी भी कनेक्ट कर सकती हूँ।
हम्म। हम्म।
अगर आप एक कॉलेज के स्टूडेंट के पास जाके कहो कि मैं आपसे ये बात करना चाहती हूँ कि वायलेंस अगेंस्ट वुमेन क्यों गंदी चीज़ है, तो वो कहेगा थैंक यू वेरी मच, मुझे मालूम है।
हम्म।
लेकिन अगर मैं उसके पास एक बहुत सुंदर गाना लेकर जाऊँ या एक बड़ी कॉमिक स्टोरी लेकर जाऊँ कि वायलेंस अगेंस्ट वुमेन मेंटली कितना गलत है और वो प्रेजुडिस कितना है, तो वो सुनेगा, वो सुनेगी और कहीं ना कहीं उसकी विचारधारा चेंज होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो अगर ये भी मेरा ऑडियंस कहे अरे ये तो गलत बात है, लेकिन मैंने जो कहा था वो तो घुस गया मन में, तो कहीं ना कहीं नेक्स्ट टाइम वो रेप की बात करता है, नेक्स्ट टाइम वो किसी लड़की को आ, गंदी बातें करेगा, कहीं ना कहीं वो उसको खटकेगा, कहीं ना कहीं वो इम्पैक्ट ज़्यादा होगा।
हम्म। इम्पैक्ट ज्यादा होता है,
और एक बार एक गाना मन में घुस जाता है और चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है। पहले हमें मालूम नहीं होता कि इसके लफ्ज़ क्या है। जब हम लफ्ज़ सुनते हैं तब हमें लगता है अच्छा मैं ये गाना गा रही हूँ।
हाँ।
वैसे हम you can get under the skin and into the heads and into the hearts of people through the arts. इसलिए हम अगर इसको भाषा माने और हम इसको परिवर्तन की भाषा माने, लेकिन उसका जो आर्टिस्टिक वैल्यू है, I need people to watch, मुझे उतना तो एंटरटेनिंग बनाना पड़ेगा कि लोग वहां बैठ के देखें।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
उसके बाद मैं उसमें क्या विचार घुसाती हूँ वो मेरी कला पे डिपेंडेंट है और मेरी, uh, मेरी टैलेंट पे डिपेंडेंट है।
जी, और किस तरह जैसे आपने कहा कि मीडियम बहुत स्ट्रांग है आर्ट, आज के एज में कितना कुछ है, मतलब बहुत डिस्ट्रैक्शंस है, प्लेटफॉर्म्स हम देखते हैं, लिमिटेड स्पैन्स होते हैं लोगों के अटेंशन के। आप किस तरह आर्ट को देखते हैं कि वो फॉर्म, उस आर्ट को किस फॉर्म से देखते हैं कि वो चेंज ला सके हमारे सोसाइटी में कॉन्वर्सेशन के लिए और उसके बाद एक डिफरेंस करने के लिए, ये नहीं कि बात की और खत्म होगी, लेकिन to make it happen on ground, मतलब फर्क देखें हम।
I think we must understand कि हमारा, हमारी, हमारी दुनिया आज पाँच साल की दुनिया से भी अलग है।
हम्म।
Technology has taken over our lives. As an artist मुझे वो टेक्नोलॉजिकल चेंजेस समझ के, आज के अटेंशन टाइम को समझ के, आज की जेन जेड के साथ, जेन जेड प्लस वन के साथ मैं कैसे बात कर सकूं, कॉन्स्टेंटली मुझे रिसर्च करना ज़रूरी है, क्योंकि मुझे अगर रेलेवेंट रहना है, प्रॉब्लम्स तो सेम है, प्रॉब्लम्स हमारे चेंज नहीं हुए बल्कि हमारे प्रॉब्लम्स बढ़े हैं।
हम्म। हम्म।
आज कोविड के बाद मेंटल इलनेस इतनी ज़्यादा है। हमने पूरे कोविड के टाइम में नृत्य परिचय करके एक प्रोजेक्ट चलाया जिसमें तकरीबन पंद्रह हज़ार लोगों को, बच्चे को नहीं, लोगों को कश्मीर से लेकर जोधपुर तक, पाकिस्तान की बॉर्डर तक हमने ऑनलाइन फोक डांस के द्वारा इतना हमने मेंटल हेल्थ पे काम किया है और काम हुआ है और हमने रिजल्ट्स देखे हैं।
हम्म। हम्म।
You need to apply your mind to the current situation and find new fits.
हम्म।
अगर मैं कहूँ कि मैं जैसे 40 साल पहले भरतनाट्यम करती थी, एक बहुत इंटेलेक्चुअल ऑडियंस के साथ करती थी, तो आज भी वैसे ही करती रहूँगी, that's not going to work. मेरे चैलेंज है कि मैं आज भी रेलेवेंट कैसे रहूँ, क्योंकि मेरा मैसेजिंग रेलेवेंट है, समाज के तक वो पहुंचाना रेलेवेंट है, तो मुझे ढूंढना पड़ेगा वो रास्ता क्या हो सकता
हम्म। किस तरह और किस तरह आप वो पहुंचो वहां पे,
और पैकेजिंग कैसे चेंज करना है।
आई थिंक वो भी है कि that's how the different way of growth कि किस तरह हम सोचें।
अच्छा,
एक आखिरी सवाल डॉक्टर मल्लिका, आपने कहा मेंटल हेल्थ के बारे में, क्योंकि आपने काम किया है और महिलाओं के लिए एक सेल्फ केयर हम एक वर्ड सुनते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो जब बच्चों को देखती है, घर को देखती है, अपने आप को अपने बारे के सोचती नहीं, खो जाती है। ऐसे अगर मैं कहूँ, सेल्फ केयर कितना जरूरी है, बिकॉज इस महीने हम इस पे फोकस कर रहे हैं कि औरतें अपना ख्याल भी रखें।
हम अगर हेल्थी हैं, हम अगर अपने आप में खुश हैं, तो हम दूसरों की ज़िंदगी में सुगंध लाएंगे। अगर हम हमेशा अपने आप को हैरेस्ड फील करें, थकान महसूस करें, नहीं मुझे पेट में दुखता है, मुझे बैक में दुखता है, लेकिन मेरे पास पैसे नहीं है, मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे बच्चों को ज़्यादा मुझे इम्पोर्टेंस देना है।
हम्म।
हमारे समाज में हमने औरत को बॉटम ऑफ द हीप रखा है। आज भी मेरा जो बेटा और बेटी हुई तो बेटे को अगर कुछ होगा तो मैं हॉस्पिटल में भेजूंगी, बेटी को होगा तो कहूँ, कहूँगी अरे छोड़ देना, चला जाएगा। आज भी this is medical evidence, the amount of money that is spent on women's health is much much less than on men. तो औरतों को समझना चाहिए कि ये जब सेक्रीफाइस की बात है कि तुम, तुम तो आई हो ड्यूटी करने के लिए, ये गलत है। अगर आप अपने आप को खिलने देंगे तो आप वो सुवास सब तक ले जाएंगे। इसमें गिल्ट की कोई बात नहीं है। आपको हेल्थी रहना, आपको खुश रहना, आपको अंदर से हर रोज सुबह स्माइल के साथ वेक करना, ये बहुत ज़रूरी है। किसी को भी आपको गिल्ट मत करने देना, शेम मत करने देना, ऐसे मत कहने देना कि आप अपने आप के लिए समय क्यों ले रही है। ये समय लेना अवश्य है।
बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने ये कहा मल्लिका जी। आई थिंक सोचने की बात है कि गिल्ट जो कई बार हम कहते हैं ना सेकंड नेम है मदर्स का, कहीं ना कहीं उसको चेंज करना है, माइंडसेट को चेंज करना है और औरतों को भी समझना जरूरी है कि खुशी उनसे शुरू होनी चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच.
इसी के साथ ही Banega Swasth India का ये पॉडकास्ट यहाँ पर ख़त्म होता है। अगर आपके पास कोई कमेंट, क्वेरी या सुझाव हैं इस टॉपिक पर या फिर कोई ऐसा विषय जो आप चाहते हैं कि हम आने वाले हफ्तों में कवर करें, तो आप हमें लिख सकते हैं। हमें मेल कीजिए B S I podcast at the rate N D T V dot com पर। बी एस आई यानी Banega Swasth India. आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी हमारे साथ बातचीत कर सकते हैं। सेम नाम Banega Swasth India. फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी हम मौजूद हैं। मेरा नाम है अंबिका सिंह कामा। मेरी तरफ से good bye, stay healthy and stay safe.